आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक बहुत ही ख़ास रेसिपी चिकन दम बिरयानी, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और ये बहुत ही खुशबूदार, जायकेदार और मज़ेदार बनकर तैयार होती है। अगर आप किसी को दावत पे बुला रहे हो या आपके घर पे कोई मेहमान आए हो तो इसे एक बार आप ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं।
चले यहाँ पर मैंने
500 ग्राम चिकन लिया है, मैंने बोन्स वाला चिकन का यूज़ किया है। इसे अच्छे से मैंने वॉश कर लिया था। इसी के साथ इसमें मैं एक चम्मच नमक ऐड कर रही हूँ। इसी के साथ इसमें थोड़ी सी मैं हल्दी ऐड करूँगी और इसी में एक चम्मच मैं इसमें धनिया पाउडर ऐड कर रही हूँ और एक चम्मच में इसमें चम्मच भरकर मैं इसमें गरम मसाला पाउडर भी ऐड करूँगी। एक चम्मच इसमें हम कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर ऐड कर रहे हैं, इससे जो कलर है वो बहुत अच्छा आता है, तो आप ज़रूर डालें। इसी के साथ हरी मिर्ची है चार से पाँच, इसे मैंने बारीक पीस लिया था, वो भी हम इसमें ऐड कर लेंगे। और अदरक लहसुन का पेस्ट है दो से तीन बड़े चम्मच इसमें यूज़ करना है। और इसी के साथ एक कप मैंने बड़ा कप यहाँ पर मैंने फ्रेश दही का यूज़ किया है, वो भी हम इसमें ऐड कर लेंगे। और इसी के साथ दो से तीन टमाटर की प्यूरी मैंने ले ली थी, वो भी हम इसमें डाल देंगे। और इसी में एक चम्मच में biryani masala ऐड कर रही हूँ, इससे जो इसकी खुशबू है बहुत अच्छी आती है, तो आप इसे ज़रूर डालें। और इसी के साथ मैंने मोइन के लिए दो से तीन चम्मच इसमें मैं ऑयल ऐड कर रही हूँ। इसे जो मसाले हैं वो बहुत ही खुशबूदार बनकर तैयार होते हैं। और इन सब मसालों को हमें गोश्त के अंदर अच्छे से कंबाइन कर लेना है। तो आप देख सकते हैं सारे जो मसाले हैं उसे हाथों की मदद से अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो देखिए मैंने सारे मसालों को गोश्त में अच्छे से मिक्स कर लिया था। अब इसी में मैं एक कप यहाँ पर मैंने यानी एक मुट्ठी यहाँ पर मैंने ताज़ा Hara dhaniya लिया था और एक मुट्ठी इसी तरह मैंने पुदीना भी लिया था। इसे मैंने बारीक कट कर लिया था, वो भी हम इसमें ऐड कर लेंगे। इससे जो इसकी खुशबू है, एरोमा रहती है, बहुत ही अच्छी आती है। और जो marination के टाइम पे जो इसकी जो खुशबू है वो पूरी गोश्त के अंदर आ जाती है, तो इसे आप ज़रूर डालें। और इसी की तरह मैरिनेट के लिए एक घंटे के लिए रख सकते, ज़्यादा देर भी इसे रख सकते हैं।
हो तो आप सकते अगर आपके पास
एक पैन लेंगे, इसमें चार से पाँच चम्मच ऑयल ऐड करेंगे और इसे अच्छे से गर्म होने देना है। इसी के साथ मैंने तीन से चार मीडियम साइज़ की प्याज ली थी, इसे से मैंने स्लाइसेस में कट कर लिया था, आप देख सकते हैं, वो भी हम इसमें फ्राई कर लेना है। तो हमें इसकी प्याज का ब्रिस्ता तैयार करना है। तो ऑयल को अच्छा गर्म होने देना है। हमारी जो प्याज है वो इसमें हम ऐड कर लेंगे और हमें फ्लेम को हाई पर रखना है और इसका हमें लाइट ब्राउन होने तक हम प्याज को फ्राई कर लेंगे। ब्रिस्ता टाइप में इसे हम तैयार कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं हमारी जो प्याज है वो अब एक तरफ यहाँ पर मैंने बासमती चावल लिए थे 500 ग्राम, इसे अच्छे से हमें दो से तीन पानी से वॉश कर लेना है।
अच्छे से फ्राई हो रहा
आप अपने हिसाब से कोई भी चावल का यूज़ कर सकते हैं। दो से तीन पानी से धो देंगे और इसे आधे घंटे के लिए हमें भिगो कर रख देना है। तो आप देखिए हमारी जो प्याज है इसका कलर अच्छे से चेंज हो रहा है। तो इसे चम्मच की मदद से कंटिन्यू स्टर करते रहना है।
हमारा जो प्याज है उसका कलर अच्छे से चेंज हो चुका है। अब इसे हमें बाहर निकाल लेते हैं। तो आप देख सकते हैं हमारा जो ब्रिस्टा है वो बनकर रेडी है। अभी इसी स्टेज पर हम इसे बाहर अब एक कढ़ाई के अंदर हमें ऑयल ऐड करना है।
निकाल।
तो जो हमने जो प्याज को फ्राई किया था वही वाला ऑयल का मैं यूज़ कर रही हूँ। दो बड़े चम्मच ऑयल ऐड कर लेंगे और इसमें जो हमने मैरिनेट किया हुआ चिकन रखा था वो भी हम इसमें ऐड कर लेंगे और इसे हमें अच्छे से इसमें कुक कर लेना है। इसी के साथ इसमें जो प्याज को हमने फ्राई किया था वो भी हम इसमें ऐड कर लेंगे और इसे अच्छे से एक बार अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो आप देख सकते हैं सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। अब इसे हमें कवर कर लेना है और तीन से चार मिनट तक हमें लो से मीडियम फ्लेम पे इसे कुक कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं तीन से चार मिनट हो चुके हैं। जो हमारा गोश्त है इसका जो मॉइस्चर, मसालों का मॉइस्चर है वो सब निकल रहा है। आप देख सकते हैं सारा ऑयल अच्छे से रिलीज़ हो रहा है। तो इसी के साथ दो बड़े कप में इसमें पानी ऐड कर रही हूँ। इसे कवर करके 10 से 15 मिनट तक हम इसे कुक कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं हमारी जो अखनी है वो बनकर तैयार है। ऑयल है वो भी अच्छे से इसमें रिलीज़ हो चुका है। तो अब जो एक्सेस ऑयल है वो हम साइड में निकाल लेते हैं और इसका यूज़ हम बाद में करेंगे। तो आप देख सकते हैं हमें ग्रेवी को ज़्यादा सुखाना नहीं है। अब एक तरफ यहाँ पर मैंने एक बड़े बर्तन के अंदर पानी को गर्म होने रख दिया था। इसमें कुछ खड़े गरम मसाले ऐड कर लेंगे। हरी इलायची, लौंग, काली मिर्ची, दालचीनी सबको ऐड कर लेंगे और इसी के साथ तेज़ पत्ते भी ऐड कर लेंगे और इसी के साथ आधा नींबू का रस ऐड कर लेंगे। इससे जो हमारे चावल है बहुत ही खिले खिले बनकर तैयार हो गए। तो नींबू का रस ज़रूर ऐड करें। इसी के साथ दो चम्मच इसमें मैं, दो छोटे चम्मच इसमें मैं ऑयल ऐड कर रही हूँ और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसी के साथ इसमें मैं नमक ऐड कर रही हूँ। आप अपने हिसाब से इसमें नमक ऐड करें। हमें पानी के अंदर अच्छा सा उबाल आने देना है। तो देख सकते हैं आप पानी में अच्छा सा उबाल आ चुका है। अब जो हमारे मसाले हैं वो हमें स्ट्रेनर से ऊपर से निकाल लेंगे और जो हमारे चावल है वो इसमें हम ऐड कर लेंगे। तो चावल को मैंने अच्छे से इसमें ऐड कर लिया था और इसे अच्छे से एक बार स्टर कर लेंगे और इसे हाई फ्लेम पे चार से पाँच मिनट तक कुक करेंगे। तो आप देख सकते हैं चार से पाँच मिनट हो चुके हैं। हमारे जो चावल है हाथों की मदद से इसे चेक कर लेना है। तो आप देख सकते हैं हमारे जो चावल है वो फिफ्टी परसेंट तक कुक हो चुके हैं। दो से तीन मिनट तक उसे और कुक कर लेंगे और हमारे चावल है वो आराम से टूट रहे हैं। एटी परसेंट से नाइन्टी परसेंट तक कुक हो चुके हैं। अब इसे स्टेनर में निकाल के अच्छे से इसे छान लेंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने इसका जो पानी है पूरा निकाल लिया था। इसी के साथ एक से दो चम्मच दूध के अंदर हमें थोड़ा सा सैफरन ऐड कर लेना है। इसका यूज़ हम बाद में करेंगे। अब एक बड़े बर्तन के अंदर दो चम्मच में देसी घी ऐड कर रही हूँ।
और इसे अच्छे से स्टर कर लेंगे और जो हमारे जो चावल है उसकी हमें लेयर्स लगानी है। तो सबसे पहले हमें चावलों की लेयर्स लगानी है। तो गरम-गरम चावल को ही हमें इसके हमें दम पर लगाना है। तो इसे हमें पहले सबसे पहले चावल की लेयर्स लगाएंगे और जो हमारी यखनी हमने तैयार की हुई थी वो इसकी हम लेयर्स लगा देंगे। तो थोड़ा-थोड़ा करके मसाला ऐड करेंगे और मसालों को हमें चारों तरफ अच्छे से इस पर फैलाना है। तो देख सकते हैं आप, चम्मच की मदद से इसे चारों तरफ से हमें फैला देना है। तो गोश्त और अखनी हमें दोनों को पूरे चारों तरफ से फैलाना है। तो आप देख सकते हैं मैंने अखनी अच्छे से लगा दी थी। अब इसी के साथ इसमें दूसरी लेयर्स लगा देंगे। तो जो हमारे जो एक्सेस हमारे जो चावल है उसकी दूसरी लेयर्स हम लगा देंगे। तो देखिए मैंने चावल की दूसरी लेयर्स भी लगा दी थी। इसी के साथ हमारे जो Fried onion है वो इसमें हम ऐड कर लेंगे ब्रिस्ता, और इसी के साथ बारीक कटा हुआ Hara dhaniya भी ऐड करेंगे। और इसी के साथ जो हमने ऑयल निकाला था साइड में वो भी हम इसमें ऐड कर लेंगे थोड़ा सा, और जो हमारी अखनी है बची हुई वो इसमें हम ऐड कर लेंगे। तो हमें ध्यान रखना है अखनी को हमें चारों तरफ अच्छे से फैलाकर लगाना है। तो इससे जो चावल है मसाला चारों तरफ भी बिरयानी के अंदर आता है। तो इसे आराम से चम्मच की मदद से चारों तरफ हमें इसे अच्छे से फैला देना है। तो आप देखिए मैंने चारों तरफ अखनी को अच्छे से फैला दिया था। अब जो हमारे बाकी बचे हुए चावल है वो इसके ऊपर हम लगा देंगे। तो देखिए मैंने अच्छे से सबको अच्छे से स्प्रेड कर लिया था। इसी के साथ जो हमारा बाकी का बचा हुआ ऑयल है वो इसके ऊपर हम डाल देंगे। और जो दूध के अंदर हमने केसर भिगो कर रखा था वो भी हम इसमें ऐड करें। अगर आपके पास नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं। और इसी के साथ ऑरेंज का फूड कलर मैं यूज़ कर रही हूँ। और इसी के साथ हमारा जो Fried onion है ब्रिस्ता वो भी हम इस पर ऐड इसके ऊपर हम स्प्रेड कर लेंगे। और इसी के साथ बारीक कटा हुआ Hara dhaniya भी स्प्रेड कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने इसे अच्छे से स्प्रेड कर लिया था और जो हमारे सारे लेयर्स हैं वो मैंने अच्छे से लगा दिए थे। तो अभी हमें क्या करना है, तो हमें इसे चार से पाँच मिनट तक हमें दम पर रखना है। तो हाई फ्लेम पे चार से पाँच मिनट रखेंगे और लो फ्लेम पे हमें दो से तीन मिनट तक इसे कुक कर लेना है। तो देख सकते हैं आप हाई फ्लेम पे भी इसे अच्छे से मैंने दम कर दिया था और लो फ्लेम पे भी इसे मैंने अच्छे से दम पे रख दिया था। तो आप देख सकते हैं हमारी जो बिरयानी है वो अच्छे से दम हो चुकी है और जो हमारे जो चावल है वो भी बनकर रेडी है। तो आप देख सकते हैं कितने खिले खिले और बहुत ही मसालेदार ये बनकर चावल रेडी हुए थे और जो हमारा गोश्त है वो भी इसमें अच्छे से स्मूथ हो चुका है। तो आप देखिए हमारी जो बिरयानी है वो बनकर रेडी है। ये बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार बनकर तैयार हुई थी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करें।